एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों मेरे channel I am your teacher पर। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Elementor प्लगइन डालने के बाद हम section, elements, column, headings, button ये सब क्या होते हैं और इसको किस तरीके से आप यूज करके अपनी वेबसाइट के अंदर जो आपकी वेबसाइट का डिजाइन है उसको बना सकते हैं सही तरीके से। क्या आप एक डिजिटल मार्केटर बनना चाहते हैं? और अगर हाँ तो हम आपके लिए लेके आए हैं एक लाइव Digital Marketing का कोर्स। इस कोर्स में हम आपको SEO, Google ads, Facebook ads, YouTube SEO, website creation और ऐसे ही बहुत सारी चीजें हैं जो हम आपको इस कोर्स के अंदर बताएंगे। इस कोर्स के अंदर 17 प्लस मॉड्यूल्स हैं और हम अब तक 1200 प्लस स्टूडेंट्स को ट्रेन कर चुके हैं। कोर्स का जो ड्यूरेशन रहेगा वो ड्यूरेशन रहेगा आपका 3 से 5 महीने के बीच। तो आपको इंतजार किस चीज का है, अभी एनरोल कीजिए और आज ही डेमो क्लास के लिए रजिस्ट्रेशन कीजिए। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या नंबर है उस पर क्लिक कर सकते हैं और वहां से इंक्वायरी कर सकते हैं।
तो चलिए देखते कि किस तरीके से हम Container, Elements और सेक्शंस को Elementor में या किसी भी नई वेबसाइट में किस तरीके से बनाते हैं या क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले लास्ट टाइम हमने इसी जो वेबसाइट है अपना demo dot I am your teacher इसी पे काम किया था, तो इसी पे ही हम अपना डेमो बनाएंगे और किस तरीके से करना है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले Elementor को इंस्टॉल कर लिया हमने। ठीक है, अब Elementor को इंस्टॉल कर लिया, एक बार हम अपनी वेबसाइट देख लेते हैं कि हमारी वेबसाइट किस तरीके से दिख रही है। ठीक है, करंट में हमारी वेबसाइट इस तरीके से दिख रही है। Elementor के हिसाब से प्लगइन को यूज़ करने के लिए आपको सिंपली करना क्या है, सबसे पहले आप जाएंगे अपीयरेंस में, थीम में। ठीक है, हमको उसके हिसाब से कि वो प्लगइन हमारा Elementor के हिसाब से चल जाए, ऐसी प्लगइन को यूज़ करना है। ठीक है, तो हम यूज़ क्या करेंगे, ठीक है, हम एक थीम यूज़ करेंगे एस्ट्रा थीम को। ठीक है, तो सिंपली क्या करते हैं, इंस्टॉल करते हैं। थीम हमारी इंस्टॉल हो गई, अब इसको एक्टिवेट कर लेते हैं एक बार। ठीक है, और जैसे ही हम थीम को एक्टिवेट करेंगे हमारी थीम सेटअप हो जाएगी। अब इसके बाद हम अपनी वेबसाइट देखते हैं, एक बार हम फिर से रिफ्रेश करते हैं, तो इस तरीके से जो हमारी थीम है वो दिखाई दे रही है। ठीक है, अब थीम इस तरीके से दिख रही है, बट हम चाहते हैं कि कोई यूज़र अगर खोले तो वहाँ पर होम पेज कुछ अलग तरीके से दिखे। अब हम क्या करते हैं, पेजेस में जाते हैं, ऑल पेजेस में जाते हैं, यहाँ पर हम एक नया पेज बनाएंगे। ठीक है, ऐड न्यू पेज पे क्लिक करते हैं और यहाँ टाइटल डाल देते हैं होम और इसको कर देते हैं पब्लिश, पब्लिश। ठीक है, और इसको हमने कर दिया यहाँ से क्लोज। क्लोज करने के बाद यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद आप जाएंगे सेटिंग में और सेटिंग में आप जाएंगे रीडिंग में।
ठीक है, अब रीडिंग में आने के बाद आप यहाँ देखेंगे कुछ ऑप्शंस हैं कि आप होम पेज को किस तरीके से दिखाना चाहते हैं या होम पेज पे कौन सा सेट करना चाहते हैं। तो हम कोई लेटेस्ट पोस्ट नहीं दिखाना चाहते, हम होम पेज पे एक स्टैटिक पेज दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ से स्टैटिक पेज पे कर लेते हैं। अब होम पेज पे कौन सा पेज दिखाना है, हमने एक होम नाम से ही एक पेज बनाया है। हम डिफ़ॉल्ट में वो चाहते हैं कि वो हमको कोई भी यूज़र अगर वेबसाइट पे आता है तो डायरेक्टली उसको वो होम पेज की तरफ से दिखे। होम पे क्लिक करते हैं, ठीक, और सेव कर लेते हैं। अब हमने जो वेबसाइट बनाई है ये, अब इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमको होम पेज पे कुछ भी नहीं दिख रहा, एकदम ब्लैंक दिख रहा है, ठीक है। अब वो ब्लैंक क्यों दिख रहा है, अब यहाँ पर हम अपना Elementor का जो भी Section, Container और जो चीज़ें हैं, कॉलम्स, वो सब हम यहाँ देखेंगे। अब आते हैं उस फिर से पेज पे, ऑल पेजेस में आते हैं। अब यहाँ हम देख रहे हैं होम है, इसको एडिट पे क्लिक करते हैं। अब आप ऊपर यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है एडिट विद Elementor, ठीक है, इस पे क्लिक कर, ठीक है। यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है, यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक। क्लोज करने के बाद आप यहाँ देखेंगे आपको नॉर्मली कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। यहाँ कुछ भी नहीं है, अभी आपको करंट में खाली दिख रहा है। अब मैं आपको बताऊंगा कि Section क्या होता है, Elements क्या होते हैं और Container क्या होता है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर अपना एलिमेंट या Container को देखने के लिए क्लिक करते हैं, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास जो आएगा ये पूरा का पूरा एक Container है, ठीक है। इस Container पे मैं एक बार क्लिक करता हूँ, क्योंकि यहाँ दिखा रहा है ना, आप देखेंगे यहाँ लिखा है add a new container. Click करते ही आप फ्लेक्स बोर्ड या ग्रिड जो भी कोई भी ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं। फ्लेक्स बोर्ड पे क्लिक किया, अब यहाँ देखिए ये सारा का सारा इस Container के अंदर ये सेक्शंस है, ठीक है। अब यहाँ अगर हम देखें तो ये फिफ्टी फिफ्टी के दो सेक्शंस हैं, ये सिक्सटी फोर्टी के सेक्शंस हैं, ये ट्वेंटी फाइव के चार Section हैं, ठीक है। ये आपका ट्वेंटी फाइव फिफ्टी ट्वेंटी फाइव के एक Section है। तो जो जिस Section के हिसाब से आप बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। हम यहाँ क्लिक करते हैं कि हमें फिफ्टी फिफ्टी के Section के हिसाब से कुछ बनाना है, ठीक है। अब ये Section हो गया। अब इसके अंदर आप जो भी चीज़ें यूज़ करेंगे वो आपका एज एन एलिमेंट यूज़ होगा, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले मैं यहाँ पर एक इमेज लगाना चाहता हूँ, तो सिंपली आपको इमेज को ड्रैग करना है, आप यहाँ पर यहाँ लगा देंगे। अब यहाँ से आपको इमेज चूज़ करनी है, ठीक है। आप कोई भी इमेज चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हमने रैंडमली एक, एक ऐसी रैंडम इमेज चूज़ कर ली, ठीक है। हम चाहते हैं इस इमेज को सेलेक्ट करना, तो हमने एक इमेज यहाँ लगा ली। अब अगर आप चाहते हैं इमेज की डायमेंशन अपने हिसाब से एडजस्ट करना, तो आप यहाँ से लार्ज, स्मॉल, थंबनेल, जिस हिसाब से आपको सेलेक्ट चाहिए आप उस हिसाब से यहाँ पर उसके हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। छोटा चाहिए, बड़ा करना है एलिमेंट, ठीक है, उस हिसाब से आप यहाँ एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम चाहते क्या हैं, हम यहाँ चाहते हैं कि यहाँ एक हेडिंग आ जाए ऊपर, ठीक है, एक हेडिंग आ गई।
अब इसी के अंदर हम चाहते हैं कुछ पैराग्राफ या टेक्स्ट एडिट करना, हमने यहाँ इसी के जस्ट नीचे ड्रैग करके यहाँ हमने डाल दिया अपना ऑप्शन डाल सकते हैं, कुछ डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ हम अपना टेक्स्ट हमने टाइटल डाल दिया, यहाँ हमने डिस्क्रिप्शन डाल दी। अब मैं चाहता हूँ कि एक बटन भी ऐड करना है मुझे, ठीक है। तो सिंपली आप क्या यहाँ स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ बटन दिखेगा, बटन को भी इसके जस्ट नीचे आप यहाँ क्लिक कर देंगे और छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो ये छोटे छोटे Elements हैं, है ना, ये आपका टाइटल हो गया, आपका हेडिंग, आपका हेडिंग हो गया, आपका डिस्क्रिप्शन हो गया, आपका बटन हो गया, आपका इमेज का एलिमेंट हो गया, ये सारे के सारे आपके Elements हो गए। ये बड़ा वाला पार्ट आपका Container हो गया, ये दो डिवाइडेड के Section हो गए, ठीक है। तो ये जो हम चीज़ें यूज़ कर रहे हैं ये सारी की सारी Elementor के अंदर हम यूज़ करते हैं और इससे वेबसाइट को बनाते हैं, ठीक है। अगर मैं एक बार इसको अपडेट कर देता हूँ, ठीक है, मैंने अपडेट कर दिया और अब अपडेट करके मैं अपनी वेबसाइट को विजिट करता हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, मेरी जो ये वेबसाइट है अब मैं इसको विजिट करूँगा क्योंकि मैंने यहाँ पर अपडेट कर दिया है, मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। अब देखेंगे कि मैंने जो भी यहाँ चीज़ें लगाई हैं मेरी वेबसाइट होम पेज कोई भी आएगा और मेरा अगर वेबसाइट को विजिट करेगा तो सबसे पहले उसको ऑटोमेटिकली ये दिखेगा, ठीक है। आगे किस तरीके से हम इसको प्रॉपरली क्रिएट करेंगे, ठीक है, अगले लेक्चर में मैं आपको वो सब बताऊंगा। एक बार फिर मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।